हेलो स्टूडेंट्स, number theory के सेकेंड लेक्चर में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में हम लोग tau function के बारे में जानेंगे और इसका क्या यूज़ है इसके बारे में भी हम लोग जानेंगे। और ये आपके कंपटीशन एग्ज़ाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन है, ये आपको बहुत सारे एग्ज़ाम में हेल्प करेगा, वो अभी आपको कुछ देर में मालूम चल जाएगा। ठीक है, उम्मीद करता हूँ आपने फर्स्ट लेक्चर ज़रूर देखा होगा, क्योंकि अगर आपने फर्स्ट लेक्चर नहीं देखा है तो हो सकता है आपको आज का वीडियो समझ में ना आए। ठीक, तो चलिए शुरू करते हैं। तो पिछले वीडियो में हम लोगों ने देखा था कि 3 जो है वो 6 को डिवाइड करता है, है ना। 3 जो है वो 6 को डिवाइड करता है और हम लोग इस तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं। मैं आपसे पूछ रहा हूँ 6 के पास कितने डिवीज़र हैं? 1 भी 6 को डिवाइड करता है, 2 भी 6 को डिवाइड करता है, 3 भी 6 को डिवाइड करता है, 6 भी 6 को डिवाइड करता है, है ना। तो टोटल कितने डिवीजर्स हैं? 4 डिवीजर्स हैं, 4 डिवीजर्स हैं हम लोगों के पास। किसके? 6 के। 6 के कितने डिवीज़र हैं? 4 डिवीजर्स हैं। ठीक है, उसी तरह अगर मैं आपसे पूछूं कि आप निकालिए 8 के डिवीजर्स, ठीक है, तो 1 तो 8 को डिवाइड करता है, 2 भी 8 को डिवाइड करता है, 4 भी 8 को डिवाइड करता है और 8 भी 8 को डिवाइड करता है। इस केस में भी कितने डिवीजर्स हैं? 4 डिवीजर्स हैं। तो इसी तरह अगर मैं आपको बहुत बड़ा नंबर दे दूं, सपोज करिए 1008, इस केस में आप नंबर ऑफ divisors आसानी से फाइंड नहीं कर पाएंगे, आपको बहुत टाइम लगेगा। तो उसी के लिए बना है tau function. ठीक, tau function कहता है अगर आपके पास एक नंबर है, उस नंबर को अगर आप इस तरीके से लिख पाते हैं, बेसिकली ये प्राइम फैक्टराइजेशन है इस नंबर का, ठीक है, आपको प्राइम फैक्टराइजेशन करने आता होगा, ठीक है। तो अगर n के पास ये प्राइम फैक्टराइजेशन है तो इस नंबर के पास कितने डिवीजर्स हैं आप इस फॉर्मूले से निकाल सकते हैं। और इस फॉर्मूले में इसी टाउ एन को कहते हैं डिवीज़र फंक्शन या फिर tau function. ये बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन है, आपको ग्रुप थ्योरी में, रिंग थ्योरी में, फील्ड थ्योरी में बहुत काम आएगा ये फंक्शन, पहले ही बता दे रहा हूँ। ठीक है, अगर आपने ये लेक्चर मिस किया या भूल गए तो फिर आपको बहुत दिक्कत होगी number theory में या फिर ग्रुप थ्योरी में। ठीक, तो बहुत ध्यान से समझिएगा। अगर आपके पास कोई एक नंबर है, उस नंबर को अगर आप इस तरीके से लिख पा रहे हैं तो आप इस नंबर के डिवीज़र्स को फाइंड कर सकते हैं कि कितने डिवीज़र्स होंगे, आप काउंट कर सकते हैं। और उसका फॉर्मूला क्या है, ये जो पावर्स है ना, इन सब में ऐड 1 ऐड करके मल्टीप्लाई कर दीजिए। एग्जाम्पल से आपको ज़्यादा समझ में आएगा। ठीक है, मैं आपके सामने एग्जाम्पल रखने जा रहा हूँ।
सपोज करिए अभी हमने नंबर देखा था 6, 6 को मैं लिख सकता हूँ 2 का पावर 1, 3 का पावर 1। ये जो 2 और 3 है ये प्राइम नंबर्स होने चाहिए, ठीक है। यहाँ पे जो PQR थे ये प्राइम नंबर्स थे, तो 6 को आपको प्राइम फैक्टर्स में तोड़ना है, फिर पावर लिख देना है उनका क्या होना चाहिए, ठीक है। तो ये करना तो आपने बचपन में ही सीख लिया था। अब अगर आपको देखना है कि 6 के कितने डिविजर होंगे, लिखिए टाउ ऑफ 6, ठीक है। और ये जो 1 था ना, 1 में 1 ऐड कर दीजिए, इस वाले 1 में भी 1 ऐड कर दीजिए और मल्टीप्लाई कर दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा 4। और हम लोगों ने देखा था कि 6 के पास कितने डिविजर्स हैं, 4 डिविजर्स हैं, है ना। अभी हम लोगों ने एग्जाम्पल में देखा था। एक और एग्जाम्पल लेते हैं, मान लीजिए मैं एक और एग्जाम्पल ले रहा हूँ 12। 12 को लिखा जा सकता है 2 का स्क्वायर 3 का पावर 1, है ना। 12 को क्या लिखा जा सकता है, 2 का स्क्वायर जो कि 4 होता है, 4 में 3 मल्टीप्लाई करेंगे 12 आ जाएगा, है ना। तो हम लोग फिर कैसे लिखेंगे, टाउ 12, ये बताएगा कि कितने डिविजर्स हैं 12 के पास। तो इस 2 में ना पावर वाले में एक जोड़ देना है, जितने भी पावर्स होंगे, यहाँ पे 1 है तो 1, ठीक है। तो ये आ जाएगा 3 मल्टीप्लाई बाय 2 that is 6। तो 12 के पास कितने डिविजर्स हैं, 6 डिविजर्स हैं। ये बहुत ही काम का फंक्शन है, आपके लिए होमवर्क रहेगा, ठीक है। आपके लिए मैं एक होमवर्क दे रहा हूँ, बताइए 1886 के पास कितने डिविजर्स होंगे, 1886 के कितने डिविजर्स होंगे, ठीक है। मैं लिख दे रहा हूँ, काउंट क्या करना है, डिविजर्स करना है। ये आपका होमवर्क है, ये आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा अपना आंसर, ठीक है, ज़रूर बताइएगा। तो आपके सामने एक मैं नोट दे रहा हूँ, नोट है कि अगर आप टॉ ऑफ 1 निकालें, मतलब 1 के पास कितने डिविजर्स हैं, तो वो 1 होता है, 1 के पास एक ही डिविजर है, वो है 1, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। और एक चीज़ और इम्पॉर्टेंट है, ये फॉर्मूला आपको हमेशा ज़िंदगी भर याद रहना चाहिए। आपका होमवर्क होगा कि इस नंबर के डिविजर्स जो हैं वो काउंट करके बताने हैं इस फॉर्मूले से, ठीक है। कमेंट बॉक्स में आंसर बताइएगा। आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए गुड बाय।